आज की इस वीडियो के बाद इंडियन पॉलिटी के टोटल तीन टॉपिक आपके पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएंगे। जब मैं बोल रहा हूँ पूरी तरह से, इसका मतलब याद रखिएगा, आप बस पीपीटी को देखिए, उसके बाद बुक से पढ़ लीजिए। पीपीटी को देखिए, वीडियो देखिए और बुक से पढ़ लीजिए, और विश्वास करिए एक भी प्रश्न आएगा तो वो यहीं से आएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और जब मैं गारंटी दे रहा हूँ तो आपने अब तक तो ये देख ही लिया होगा मेरी पिछली वीडियो में जब मैंने आपको बताया कि भैया सारे प्रश्न इसी से आएंगे, तो सत्रह प्रश्न, पंद्रह मैं कह रहा था, सत्रह प्रश्न सिर्फ एक पीडीएफ से आए हैं यूपीपीसीएस 2023 के, वो भी सिर्फ एक सब्जेक्ट के पॉलिटी के। और मैं ये गारंटी दे रहा था, और मैंने TOPPERSCODE जो एप्लीकेशन एंड्रॉयड की है वो इसीलिए मैं कह रहा हूँ आपसे, फिर से कह रहा हूँ, जिन लोगों ने गलती कर दी कोई बात नहीं, 2024 के लिए मैंने फिर से शुरुआत कर रखी है। फिर से शुरुआत का मतलब सिर्फ मैं 30 साल के पेपर को बना रहा हूँ, 30 साल का पेपर आगे पीछे करके अलग-अलग सेक्शन वाइज डिवाइड करके बना रहा हूँ, और मेरा ये फिर से गारंटी है कि सब वही आएगा। 30 साल का पेपर पास होने के लिए उतना ही काफ़ी है। देखिए दुनिया में एक तो होता है बेसिक कॉन्सेप्ट, वो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, दूसरा पेपर, तो क्वेश्चन वही आएगा, उसके लिए कॉन्सेप्ट मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो ज़बरदस्ती का दुनिया में दौड़ने भागने से कुछ नहीं मिलता, एक पे विश्वास करिए और अंधा विश्वास करिए। चलिए शुरुआत करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक जो है ना, संविधान के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, मतलब ये वो तथ्य हैं जो आईएएस में, यूपीएससी में और यूपीपीसीएस में आए हैं, लेकिन बहुत ही अटपटे क्वेश्चन है जो नॉर्मल आपको शायद ना मिले। तो चलिए शुरुआत करता हूँ मैं इन टॉपिक के बारे में। ये कई बार प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं। सबसे पहला प्रश्न, हाथी को संविधान सभा, जो संविधान था, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन था, संविधान की जो किताब बनाई गई उसका प्रतीक किसको बनाया गया? संविधान का जो प्रतीक बनाया गया वो बनाया गया हाथी को। सबसे पहली चीज, हाथी को अडॉप्ट किया गया सिंबल किसका? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। दूसरा आ जाइए, संविधान सभा का जो कानूनी सलाहकार या संवैधानिक सलाहकार बनाया गया वो बी एन राव सर को बनाया गया। ये यूपीएससी का प्रश्न है। तीसरा, ये पीसीएस में तो खूब आया है और बार बार रिपीट करके आगे पीछे आता रहता है। तीसरा, एच वी आर अयंगर साहब जो है संविधान सभा के सचिव थे, secretary of the constituent assembly was Ayyangar साहब। Next is S N Mukherjee. S N Mukherjee ji जो थे वो संविधान सभा में संविधान के मुख्य प्रारूपकार थे, जो चीफ ड्राफ्टमैन जो थे वो कौन थे? मुखर्जी साहब थे। एक और आ जाता है प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और ये प्रश्न आपने नॉर्मली कहीं नहीं पढ़ा होगा जो मैं यहाँ बता रहा हूँ। प्रेम बिहारी नारायण रायजादा साहब जो थे, इनकी खास बात ये थी कि संविधान के लेखक यही थे। ओरिजिनल संविधान जो लिखा वो प्रेम बिहारी नारायण रायजादा साहब ने लिखा, हिंदी में नहीं लिखा, याद रखिए ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन हिंदी में नहीं लिखा गया था, इटैलिक स्टाइल में लिखा गया था। कौन से स्टाइल में? इटैलिक स्टाइल में लिखा गया था। और किसने लिखा था? प्रेम बहादुर नारायण रायजादा साहब ने। तो हिंदी में नहीं लिखा गया था ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन, ये आपको हमेशा याद रहना चाहिए, अक्सर लोग कंफ्यूज कर जाते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, छोटी सी वीडियो है लेकिन बहुत इंफॉर्मेटिव है, क्योंकि प्रश्न आने का जो सबसे टफ लेवल है वो यही है यूपीपीसीएस में इस टॉपिक से। तो चलिए, ओरिजिनल संविधान का जो इंग्लिश वाला वर्जन था, जो इटैलिक वर्जन था, जो इटैलिक स्क्रिप्ट थी, याद रखिए उसको लिखा किसने और किसने सुशोभित किया, लिख किसने, लिखा किसने, ये तो आपको पता है ना, रायजादा साहब ने। अब उसको जो मॉडल या कहते हैं ब्यूटीफाई, जो किताब की संविधान वाली बुक थी उसको ब्यूटीफाई या उसको डेकोरेट किसने किया, तो याद रखिए शांति निकेतन के जो लोग थे, कौन-कौन से लोग थे, कलाकार थे, कौन से दो थे, बेहर राम मनोहर सिन्हा और नंदलाल बोस साहब, ये दो लोग थे जिन्होंने क्या किया, ब्यूटिफिकेशन किया ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन का। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन को ब्यूटिफिकेशन इन्हीं ने वो किया, याद रखिएगा। और एक और चीज़ जो अगली चीज़ है, जो ओरिजिनल प्रेम्बल है, ओरिजिनल प्रस्तावना है, उसको लिखा गया था प्रेम बिहारी नारायण रायजादा साहब ने। मैंने बताया ना आपको, ओरिजिनल संविधान को इन्होंने लिखा था और राम मनोहर सिन्हा जी जो थे उन्होंने ब्यूटीफाइड किया था। ओरिजिनल संविधान की प्रस्तावना को किसने लिखा, अब आप याद रखिएगा, किसने सुशोभित किया, अलंकृत किया, याद रखिएगा। ओरिजिनल संविधान की जो प्रस्तावना थी उसको अलंकृत किया प्रेम नारायण रायजादा साहब ने। नेक्स्ट आ जाइए जो सबसे ज़रूरी है, जो हिंदी वर्जन था, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। संविधान का जो हिंदी वर्जन लिखा गया उसको किसने लिखा, उसको लिखा कृष्ण वैद्य जी ने, याद रखिए वसंत कृष्ण वैद्य जी ने हिंदी संस्करण को लिखा। और इसको रंगा चोंगा किसने या इसको ब्यूटीफाई किसने किया, नंदलाल बोस जी ने किया। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश वर्जन किसने लिखा, रायजादा साहब ने। हिंदी वर्जन किसने लिखा, वसंत कृष्ण वैद्य जी ने। इसको डेकोरेट किसने किया, नंदलाल बोस जी ने, ठीक है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो नॉर्मली आप लोग नहीं पढ़ते हैं, जो ज़रूर पढ़ना चाहिए। और इसी के साथ एक लास्ट चीज़, जो ओरिजिनल संविधान ने हिंदी भाषा में संविधान के कोई प्रावधान नहीं किया। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में हिंदी जैसी कहीं कोई जगह कोई प्रावधान नहीं था। उसके बाद अट्ठावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सतासी द्वारा इसके लिए प्रावधान किया गया। ये प्रश्न आप याद रखिएगा, ये प्रश्न पीसीएस का नहीं है, ये प्रश्न आईएएस का है कि ओरिजिनल रूप से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है उसने किसी कोई भी प्रोविजन नहीं किया था authoritative text of constitution the Hindi language. संविधान को हिंदी में लिखना कि नहीं लिखना कहीं कुछ नहीं पता था। बाद में हिंदी भाषा का इस्तेमाल की बात की गई अट्ठावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सत्तासी द्वारा, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा। तो ये रहे वो 10 इंपॉर्टेंट तथ्य, 10 इंपॉर्टेंट प्रश्न जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं संविधान के बारे में। इसके साथ ही ये चैप्टर समाप्त होता है। अब ये गारंटी है कि पिछले तीन टॉपिक का पूरा पीपीटी मैं आपको इस वीडियो के बाद दे दूंगा। कोई भी प्रश्न आएगा तो वो इसी पीपीटी से आएगा 2024 में, और ये मेरी गारंटी है। Thank you so much.